दोस्तों, siliguri में हूँ और जो ये हाईवे आप देख रहे हैं, ये हाईवे इसको कहते हैं। वरुण है मेरे साथ और प्रकाश सरकार है, इनसे बात करेंगे और एक इम्पॉर्टेंट जगह पे हूँ, उस जगह के बारे में बताऊंगा और कौन लोग काम करते हैं यह भी आपको बताने वाला। वरुण, ये रोड कहाँ से कहाँ तक जाती है?
सर ये एक्चुअली आसियान हाईवे है और आसियान हाईवे टू, ये रोड आपको पानी टंकी नेपाल को कनेक्ट करते हुए ये गुवाहाटी होते हुए म्यांमार को कनेक्ट करता है और इसके साथ ये रोड सिक्किम को भी कनेक्ट करता है।
अच्छा। हम्म। अच्छा। अच्छा।
क्योंकि ये जो इस जगह है, ये जो भूखंड है, ये बहुत ही सेंसिटिव एरिया है।
हम्म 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 हम्म
और सेंसिटिव इन मीन्स जो हम लोग चिकन नेक के बारे में पढ़ते हैं, आप समझ लीजिए कि आप चिकन नेक पे खड़े हैं।
हम्म ओके।
हाँ, ये एक ऐसा जगह है जो कि नेपाल का बॉर्डर, बांग्लादेश का बॉर्डर, चाइना का बॉर्डर, चाइना का border is only hundred kilometre stone throw.
बर्मा सब। Okay.
जो डोकलम का जो इशू हुआ था, यहाँ से मात्र सौ किलोमीटर भी नहीं होगा,
हम्म हम्म
नाथुला बॉर्डर,
बिल्कुल पास में है।
नाथुला, नाथुला बॉर्डर।
हाँ, नथुला बॉर्डर बिल्कुल पास में है।
नाथुला बॉर्डर पास पास ही है।
तो ये हार्ट लाइन है ये बिल्कुल।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन है और siliguri दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट का पार्ट है। siliguri एक सब डिवीजन है और यहाँ पे मैं खड़ा इसलिए हूँ, पहले तो ज्योग्राफी आपको समझा रहा हूँ और इसका हिस्टोरिकल, स्ट्रैटेजिक, मिलिट्री इंपॉर्टेंस क्या है इस जगह का ये बता रहा हूँ। लेकिन यहाँ एक ख़ास बात है, मैं जिस पे खड़ा हूँ, जिस जगह पे, वहाँ पे एक, एक दो तीन चार पाँच मंजिला पाँच मंजिला इमारत है और यहाँ एक नीचे जो है बहुत ही मशहूर फर्नीचर स्टोर है, रामकृष्ण फर्नीचर। और इस शॉप की बात ये है ख़ास, इसलिए आपको ये दिखाना बहुत ज़रूरी है कि इसके ऑनर नाम शूद्र कम्युनिटी के हैं। पहले खुद कारीगर थे, मेहनत करके पूंजी जमा किया और ये पांच मंजिला इमारत और शानदार शोरूम मैं अभी ले चलूँगा, कारीगरों से भी मिलवाऊँगा, बताऊँगा अभी कि कैसे यहाँ पे काम हो रहा है। नाम शूद्र कम्युनिटी के हैं और प्र, ये प्रकाश सरकार जो है ये ऑनर है, इनके फादर ने बनाया है सब कुछ। प्रकाश नॉर्थ बंगाल यूनिवर्सिटी से पी एच डी कर रहे हैं और अपने परिवार में पहले व्यक्ति हैं जो पी एच डी तक पहुँचे हैं। और यहाँ पे जितने लोग काम करते हैं वो सब bahujan community के हैं, या तो शेड्यूल कास्ट हैं या बैकवर्ड हैं। प्रदीप, जरा बताएं इसके बारे में, इतिहास के बारे में, हिस्ट्री के बारे में, कैसे बना ये?
जैसे कि मेरा पिताजी पहले बांग्लादेश में था, तो नाइनटीन सेवेंटी वन में जब लड़ाई हुआ उसके बाद नाइनटीन सेवेंटी टू में मेरा पिताजी यहाँ पे आया है।
अच्छा। हम्म हम्म
यहाँ पे आने के बाद हम लोग पहले फुलबारी के तरफ था, जो बांग्लादेश बॉर्डर से खूब नज़दीक है, तो दो दो किलोमीटर है वहाँ से बांग्लादेश बॉर्डर।
हम्म हम्म
तो वहाँ पे रहते हैं। पिताजी ने siliguri आके यहाँ पे एक नॉर्मल एक यहाँ का जो रेसिडेंटल आदमी था उनके अंडर काम किया था।
हम्म हम्म
तो धीरे धीरे काम करते करते उन्होंने थोड़ा पूंजी जमा किया।
हम्म
इवन मेरा जो नाना था उनका थोड़ा ज़मीन था, वो ज़मीन बेच के और थोड़ा पैसा इधर कलेक्ट करके ये ज़मीन लिया था और धीरे धीरे ये मकान आज बनाया है।
हम्म हम्म
और
नहीं नहीं, तो बहुत इम्पोर्टेंट है, एकदम हाईवे पे है एकदम। एक
अच्छा, आपके यहाँ कितने स्टाफ काम करते हैं?
टोटल अभी मेरे यहाँ पे पच्चीस प्लस स्टाफ काम कर रहे हैं, जिनमें से राजवंशी जो कम्युनिटी होता है यहाँ पे, जैसे कोच बिहार जैसे कि यहाँ राजवंशी कम्युनिटी ज़्यादा ओ बी सी में आते हैं,
हम्म ओ बी सी में आते हैं।
नहीं, एस सी में आते हैं।
एस सी में आते हैं, एस सी में आते हैं
अच्छा, एस सी में आते हैं। पूरे स्टाफ यहाँ शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी के हैं, कारीगर हैं।
कम्युनिटी।
और मैं चलिए मैं कैसे काम होता है ज़रा ये भी दिखाऊं। ये ये वर्कशॉप है यहाँ पे।
अमोल
और क्या नाम भैया? हाँ, अमोल वर्मन, राजवंशी हैं, शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी में आता है राजवंशी।
अमोल वर्मन। हाँ
यहाँ पे कितने दिनों से काम कर रहे हैं यहाँ पे?
हाँ हाँ, काम कर रहे पाँच छः साल हो रहा है।
पाँच छः साल हो गए। तो आप क्या बनाते हैं फर्नीचर?
हाँ,
जरा दिखाइए कहाँ पे बनता है।
नहीं जाओगे।
आइए जरा, मैं अंसारी साहब, डॉक्टर अंसारी प्रोफेसर हैं, आज कैमरामैन की भूमिका में वही हैं। अब मैं दिखाने वाला हूं। देखिए बारीक, देखिए कितनी बारीकी से यहाँ पे लोग काम करते हैं। सब शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी के कारीगर हैं, मेहनत करने वाले लोग हैं। और ये यहाँ पे फर्नीचर, ये पलंग का सेट बना हुआ है, पलंग, ये पलंग का सेट है। ये कारीगर लोग जो हैं वो सब कहाँ के हैं?
सब यही का है सब।
अच्छा
ये, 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 ये मेरा सेमी ब्रांच है, इससे बड़ा ब्रांच मेरा आगे है।
अच्छा, ये सेमी ब्रांच है और इसका बड़ा ब्रांच, अगर टाइम मिलेगा तो मैं बड़े ब्रांच में भी जाकर आ, मैं आपको दिखाऊंगा। ये सब बच्चा लोग काम कर रहा है। हिंदी बोलता है? हिंदी आता है? हैं, क्या नाम है?
आसमत आसमत आमेर।
हैं? तो ये बनाते हो उसको?
हाँ, घसते।
हैं, घसते हैं। तो अभी वो सीखा नहीं कारीगरी, सीख रहे हो?
ये पालिश का काम करते हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट दिया हुआ है और जो कारीगरी का काम कर रहे हैं वो सामने है।
डिपार्टमेंट अलग अलग है ना। अच्छा आइए भाई, ये इनका छोटा वर्कशॉप है, इससे बड़ा भी वर्कशॉप है। आप कारीगर हैं, बनाते हैं? अच्छा, क्या नाम हुआ?
हाँ,
मेरा नाम नंदा बर्मन।
नंद वर्मन राजवंशी हैं।
हाँ, राजवंशी है।
सारे लोग यहाँ पे राजवंशी सब शेड्यूल कास्ट के लोग हैं।
हाँ
और मैं इसलिए कहता हूँ ना, बहुजनों ने इस देश को बनाया है। खेती भी करते हैं, कारीगर भी हैं। देखिए क्या बेहतरीन आ, कलाकारी है। तो पैसे वैसे मिल जाते हैं टाइम पे, हैं?
हाँ, मिलता है। हाँ, पैसे तो मिलता है।
कोई दिक्कत तो नहीं है, हैं?
नहीं नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। कोई दिक्कत नहीं है।
सही पैसा मिलता है तनख्वाह।
सही मिलता है पैसा।
चलिए, तो यहाँ पे सब ऑनर भी शेड्यूल कास्ट के हैं, सारे वर्कर हैं शेड्यूल कास्ट के हैं, और सबको जो है उचित जो सैलरी है एकदम समय पर मिलता है। समय पे ज़रूरत पड़ती है तो हाँ, ये बात है।
समय में मिलता है, मिल जाता है।
तो इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ ना कि बहुजनों को व्यवसायी बनाइए। और देखिए यहाँ पे किस तरह से ये काम हो रहा है। ये आपका फैक्ट्री है, ये आपका छोटा फैक्ट्री है,
छोटा फैक्ट्री ये बस चार पांच आदमी का था, मेरा बड़ा फैक्ट्री आगे है, थोड़ा आगे।
आगे है बड़ा। हाँ, समय मिलेगा तो वहाँ पे भी ले चलूँगा, लेकिन अभी चाय बागान भी आपको घुमाना है, सब दिखाना है। तो आइए ज़रा देखते हैं इनके शोरूम में क्या क्या बन गया, फिनिश्ड प्रोडक्ट क्या क्या है देखते हैं। आइए अंसारी साहब ज़रा ले चलिए ज़रा सा फिनिश्ड प्रोडक्ट।
चाय पीजिएगा थोड़ा, चाय चाय।
आइए, इनका शोरूम है और अभी प्रकाश से बोलूँगा कि ज़रा दिखाएं और ज़रा लाइट जलवा दें। आइए आइए, चाय वगैरह नहीं पियेंगे कुछ भी, आप खाली दिखाइए मुझे। वाह, ये पलंग फिनिश्ड प्रोडक्ट है ना ये तो। आ, ऊपर भी है, पांच फ्लोर है ना पूरा,
हमारा दो फ्लोर फिनिश हुआ है फर्नीचर का है।
दो फ्लोर फर्नीचर है सिर्फ यहाँ पे। टेबल है देखिए, सोफा शानदार, बेड है, पलंग है। हम्म तो आप पढ़ाई के साथ बिजनेस कैसे संभालते हैं? पापा रहते हैं?
पापा रहते हैं, हो जाता है पढ़ाई तो मैंने सारा दिन थोड़ा बिजनेस संभालता है, रात को मिल जाता है, रात तो खुद का है।
अच्छा, और घर में कौन कौन है?
मेरा बहन है एक और मेरा मम्मी है और पापा, हम चार आदमी टोटल।
अच्छा, सोचिए ये जब इंडिया और वॉर हुआ था पाकिस्तान के साथ नाइनटीन सेवेंटी वन, बांग्लादेश याद होगा, उस समय वहाँ से माइग्रेट करके आए थे, नाम शूद्र कम्युनिटी के हैं, मजदूरी की, मेहनत किया और उससे ये पूरा धीरे धीरे साम्राज्य खड़ा कर रहे हैं। मैं बार बार इसीलिए कहता हूँ कि जिस तरीके से प्राइवेटाइजेशन बढ़ रहा है, नौकरी के अवसर बहुत ही लिमिटेड हो रहे हैं, अपने बच्चों को अच्छा बिजनेस मैनेजमेंट पढ़ाइए, विदेश भेजिए, बड़ा कारोबारी, पूंजीपति, उद्योगपति ये बनाइए, इसी के रास्ते मुक्ति का मार्ग संभव होगा।
अच्छा,
आपका सामान जो है क्या ऑल इंडिया सप्लाई होता है?
हाँ, all India, all India, all India.
तो सप्लाई कहाँ कहाँ होता है? All in all India supply होता है, Delhi भी जाता है?
Delhi भी जाता है, वो गति ट्रांसपोर्ट होता है हम लोगों का, और गति ट्रांसपोर्ट से हम ऑल इंडिया भेजते हैं माल।
हाँ, गति ऑल इंडिया भेजते हैं। तो इनकम टैक्स वगैरह दे देते हैं ना सही से?
हाँ, इनकम टैक्स तो हमारा हम माल हर एक माल जी एस टी पकड़ के जाता है। ये G S T without G S T हम लोग माल का दाम पकड़ते हैं, उसके बाद आपका अठारह परसेंट जी एस टी लगता है।
हाँ हाँ हम्म
उसके बाद जी एस टी होके आपका माने इंडिया का किसी भी कोने में आप रहिए, राजस्थान बोलिए, यू पी बोलिए, हरियाणा बोलिए, सब जगह मेरा माल जाता है।
हम्म सब जगह जाता है। चलिए, तो प्रकाश हैं और समय मिला तो इनकी बड़ी फैक्ट्री में भी चलेंगे और वहाँ देखेंगे किस तरह से काम होता है। अभी लिए चलता हूँ आपको चाय बगान की ओर। वरुण साथ है और बहुत ही महंगे कैमरामैन हैं, डॉक्टर अंसारी प्रोफेसर हैं, कैमरा संभाल रहे हैं। देखते रहिए ambedkarnama.